डियर स्टूडेंट्स, आप पढ़ रहे हैं perfect study 68 YouTube channel पर बाय Jivan lal Maurya sir के द्वारा। और आप, आपको हम बता दें कि ये जो चैप्टर आपका चल रहा था प्रत्यावर्ती धारा का, इसमें आज हम आपको उसके आगे के पार्ट्स को बताने वाले हैं। तो देखिए, आप आगे पढ़ेंगे ट्रांसफार्मर क्या है, ट्रांसफार्मर का सिद्धांत, ट्रांसफार्मर की रचना, कार्यविधि यानी परिभाषा और उसके प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन को आप पढ़ेंगे। तो देखिए, आपका पहला टॉपिक यहाँ है कि ट्रांसफार्मर ये ऐसी युक्ति है, ट्रांसफार्मर यह एक ऐसी युक्ति है जो अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित है तथा इसका उपयोग प्रत्यावर्ती धारा वोल्टता में परिवर्तन के लिए किया जाता है। अर्थात प्रत्यावर्ती धारा की वोल्टता को कम या अधिक करने के लिए किया जाता है। यानी ट्रांसफार्मर का उपयोग यह प्रत्यावर्ती धारा की वोल्टता को कम करने या अधिक करने के लिए उपयोग किया जाता है। यह अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित युक्ति है। इसके बाद देखिए आपका है कि ट्रांसफार्मर का सिद्धांत, यह अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, जिसके अनुसार जब एक कुंडली में प्रवाहित धारा का मान एक कुंडली में प्रवाहित धारा के मान में परिवर्तन किया जाता है तो इसके पास रखी अन्य कुंडली में प्रेरण के द्वारा या प्रेरण से विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है, जिससे दूसरी कुंडली में भी धारा बहने लगती है। ये आपका है ट्रांसफार्मर का सिद्धांत। कि ट्रांसफार्मर की रचना, चित्र आपका आगे यहाँ है, ट्रांसफार्मर का यह चित्र दिया गया है। इसमें ट्रांसफार्मर में प्राइमरी कॉइल और सेकेंडरी कॉइल, यानी ये प्राथमिक कुंडली है और इधर द्वितीय कुंडली, जो प्राइमरी कॉइल लिखा गया है यहाँ, ये है प्राथमिक कुंडली और इधर सेकेंडरी कॉइल द्वितीय कुंडली। आप बनाने के लिए इस प्रकार से ऐसे चित्र में बना सकते हैं, ऐसे ये एकदम समान रहेगा और बीच में यहाँ लौह प्रटलित क्रोड रख करके और इसको इधर से ऐसे बना देंगे। यहाँ देख रहे हैं द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या अधिक है और यहाँ फेरे दूर दूर हैं। इस प्रकार से आप चित्र को बनाएँगे। और इसके बाद है अब देखिए इसकी रचना में क्या दिया गया है ये हम लेके चलते हैं। तो इसमें आपको दिया है चित्र अनुसार इसमें लोहे, नर्म लोहे की बनी पटलित आयताकार क्रोड होती है। इस क्रोड के एक तरफ तांबे के तार लपेटकर प्राथमिक कुंडली बनाई जाती है तथा दूसरी तरफ तांबे के तार लपेटकर द्वितीय कुंडली बनाई जाती है, जैसा कि आपको चित्र में यहाँ दिखाया गया। यहाँ ल-, यहाँ क्रोड को पटलित बनाने के का कारण लौह पट, यानी क्रोड को पटलित बनाने का कारण भंवर धाराओं के प्रभाव को कम करना है। यानी इस प्रकार से, यानी परतों में बनाने का कारण क्या है कि भंवर धाराएं इससे कम उत्पन्न होती हैं। जिस प्रत्यावर्ती धारा को बदलना है, यानी जिस प्रत्यावर्ती धारा को ट्रांसफार्मर में ट्रांसफॉर्म करना है, बदलना है, उसे प्राथमिक कुंडली के सिरों पर लगाया जाता है तथा बदलने के बाद वोल्टता प्राप्त करने के लिए द्वितीय कुंडली के सिरों को काम में लिया जाता है। यानी आउटपुट के लिए द्वितीय कुंडली के सिरों का उपयोग किया जाता है और इनपुट के लिए ये प्राथमिक कुंडली में जोड़ा जाता है। इसमें आपको ध्यान क्या देना है कि प्राथमिक कुंडली तथा द्वितीय कुंडली में लिपटे तांबे के फेरों, फेरे या निर्धारित करते हैं कि वोल्टता को कम किया जा रहा है या अधिक किया जा रहा है। यानी जब फेरों की संख्या जिस प्रकार से होगी वह बताएगा कि कम किया जा रहा है वोल्टता को या अधिक किया। देखिए अभी आगे आपको मिलेगा यहाँ, अर्थात जब प्राथमिक कुंडली में, जब प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या द्वितीय कुंडली से अधिक है, ठीक, प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या द्वितीय कुंडली से अधिक है तो कम वोल्टता प्राप्त होती है। और जब प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या द्वितीय कुंडली से कम रखी जाती है तो हमें आउटपुट में अधिक वोल्टता की प्रत्यावर्ती धारा प्राप्त होती है। यानी प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या द्वितीय कुंडली के फेरों की संख्या से क्या हो, अधिक, तो वोल्टता कम प्राप्त होगी। प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या द्वितीय कुंडली से कम रखी जाती है तो आउटपुट में हमें अधिक वोल्टता की प्रत्यावर्ती धारा प्राप्त होती है। अब देखिए इस प्रकार से ट्रांसफार्मर भी आपके दो तरह के होने चाहिए। आगे आपको मिलेगा कि यहाँ आप ये केवल समझिए कि प्राथमिक कुंडली में जब फेरों की संख्या अधिक होगी तो वोल्टता कम प्राप्त होगी, और जब प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या कम होगी तो वोल्टता अधिक प्राप्त होगी। अब आगे देखिए, आगे आपका है कि ट्रांसफार्मर की कार्यविधि, जिस प्रत्यावर्ती धारा की वोल्टता का मान बदलना होता है। कार्यविधि में है, जिस प्रत्यावर्ती धारा की वोल्टता का मान बदलना होता है उसे प्राथमिक कुंडली के सिरों पर आरोपित कर देते हैं, जिससे प्राथमिक कुंडली में धारा प्रवाहित होने लगती है। यानी जिस प्रत्यावर्ती धारा की वोल्टता का मान परिवर्तित करना है उसे हम प्राथमिक कुंडली के सिरों पर आरोपित करते हैं, जिससे प्राथमिक कुंडली में धारा प्रवाहित होने लगती है। चूँकि प्रत्यावर्ती धारा का मान तथा दिशा समय के साथ परिवर्तित होती रहती है, जिससे स्वप्रेरण के कारण यह वोल्टता उत्पन्न हो जाती है। इसके बाद है कि अतः प्राथमिक कुंडली में उत्पन्न फ्लक्स का मान भी समय के साथ परिवर्तित होगा। फलस्वरूप यह चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन द्वितीय कुंडली से होकर गुजरेगा और द्वितीय कुंडली में फ्लक्स में परिवर्तन के कारण अन्योन्य प्रेरण से एक विद्युत वाहक बल प्रेरित हो जाता है या प्रेरित होता है। इससे द्वितीय कुंडली के सिरों पर विभवांतर उत्पन्न हो जाता है, जिसे आउटपुट के रूप में प्राप्त कर लिया जाता है। इसके बाद है, यदि प्राथमिक कुंडली की वोल्टता वीपी, प्राथमिक कुंडली की वोल्टता को वीपी से प्रदर्शित किया जाए, VP means voltage of primary coil, द्वितीय कुंडली की वोल्टता को वीएस से, वोल्टेज ऑफ सेकेंडरी कॉयल, प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या एनपी, यहाँ भी पी मीन्स प्राइमरी कॉयल के लिए है, एन मीन्स नंबर ऑफ फेरों की संख्या है एन। द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या एन एस हो तो इसके अनुसार हम लिख सकते हैं, तथा यहाँ ये भी दिया गया हो कि फ्लक्स फाई हो तो इनको निम्न संबंध से प्रदर्शित किया जाता है। एन पी बटे एन एस बराबर होगा वी पी बटे वी एस बराबर एन बराबर टर्न्स रेशियो, यानी एन जो है ये टर्न्स रेशियो है। यहाँ एन पी बटे एन एस बराबर वी पी बटे वी एस ये संबंध से प्रदर्शित किया जाता है। इसके बाद है सिद्धांत। ट्रांसफार्मर अन्योन्य प्रेरण के सिद्धांत पर आधारित होता है। ट्रांसफार्मर की सहायता से प्रत्यावर्ती धारा को बढ़ाया या घटाया जा सकता है। ट्रांसफार्मर में एक नर्म लोहे की पतली क्रोड या रॉड होती है, जिस पर तांबे के मोटे तारों की बनी दो कुंडली लपेटी होती है। एक कुंडली में फेरों की संख्या कम तथा दूसरी कुंडली में फेरों की संख्या ज़्यादा होती है। जिस कुंडली के सिरों में, जिस कुंडली के सिरों से प्रत्यावर्ती धारा स्रोत जोड़ दिया जाता है उसे प्राथमिक कुंडली कहते हैं। इसके बाद है कार्य प्रणाली।
जब प्राथमिक कुंडली में प्रत्यावर्ती धारा प्रवाहित की जाती है तो इसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है और प्राथमिक कुंडली से चुंबकीय बल रेखाएँ निकलती हैं। वे चुंबकीय बल रेखाएँ द्वितीय कुंडली से होकर गुजरती हैं, अतः द्वितीय कुंडली से गुजरने वाले फ्लक्स में परिवर्तन होता है। अतः द्वितीय कुंडली के सिरों के बीच विद्युत वाहक बल, एक प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता है। इसके बाद है कि प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या एन वन, यानी जो आप पीछे पढ़े हैं वही फिर से रिपीट हो रहा है, केवल टाइप दूसरा है। प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या एन वन, द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या एन टू, प्राथमिक एवं द्वितीय कुंडली में प्रवाहित धारा क्रमशः I one तथा आई टू हैं एवं प्राथमिक कुंडली के सिरों पर निवेश वोल्टता वीपी एवं द्वितीय कुंडली के सिरों पर निर्गत वोल्टता वीएस। प्राथमिक कुंडली में वोल्टता निवेश की जाती है और द्वितीय कुंडली से आउटपुट प्राप्त किया जाता है। इसके बाद है आदर्श ट्रांसफार्मर। आदर्श ट्रांसफार्मर, तो यहाँ देखिए ट्रांसफार्मर के ट्रांसफार्मर के लिए प्राथमिक एवं द्वितीय कुंडली के लिए चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन की दर d phi upon d T समय रहती है। फैराडे तथा लेंज के नियम से वीपी बराबर minus N P D phi upon D T समीकरण एक है और वी एस बराबर minus N S D phi upon D T समीकरण दो है। इसके बाद समीकरण एक में समीकरण दो से भाग दे देंगे तो V P upon V S ये बराबर होता है minus N P D phi upon D T बटे minus N S D phi upon D T. अब यहाँ देखिए समीकरण एक में जब समीकरण दो से भाग दिया गया तो आपको मिला कि वी पी बटे वी एस बराबर minus N P D phi upon D T minus N S D phi upon D T. तो d phi upon D T दोनों में है, ये कैंसिल हो जाएगा, एन पी बटे एन एस बचेगा, माइनस से माइनस कट जाएगा, तो वी पी बटे वी एस बराबर एन पी बटे एन एस, ये समीकरण एक है, वहाँ पे हमने इसको आपको डायरेक्टली बता दिया था। आदर्श ट्रांसफार्मर के लिए प्राथमिक तथा द्वितीय कुंडली की शक्ति बराबर होती है। आदर्श ट्रांसफार्मर के लिए प्राथमिक कुंडली की शक्ति तथा द्वितीय कुंडली की शक्ति जो है ये बराबर होती है आदर्श ट्रांसफार्मर में। हाँ, तो पी पी बराबर P S, P means power और P means primary, P means power, S means secondary. तो पी पी बराबर पी एस, ये आदर्श ट्रांसफार्मर की स्थिति है। तो पी बराबर भी इंटू आई होता है, तो वी पी आई पी बराबर वी एस आई एस.
P बराबर V into आई होता है, इसलिए V P into I P बराबर V S into I S. तो यहाँ से भी आपको मिल जाएगा कि वी पी बटे वी एस बराबर I S बटे I P. समीकरण तीन और चार, इसके पहले आपको समीकरण तीन मिला था, यहाँ ये आपका एक समीकरण होगा, यह जो वी पी बटे वी एस आया है इसके पहले आपका ये समीकरण तीन था, ये समीकरण चार है। दोनों से आप प्राप्त करेंगे वी पी बटे वी एस बराबर I S बटे I P बराबर एन पी बटे एन एस, ये समीकरण पाँच हुआ। इसके बाद है यदि द्वितीय कुंडली में, अब यहाँ ट्रांसफार्मर दो प्रकार के हैं, ट्रांसफार्मर दो प्रकार के हैं, एक आपका है उच्चाई ट्रांसफार्मर और दूसरा है अपचायी ट्रांसफार्मर, जिसमें सबसे पहले आप पढ़ेंगे उच्चाई ट्रांसफार्मर। यदि द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या से अधिक हो, द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या से अधिक हो तो निर्गत वोल्टता निवेशी वोल्टता से अधिक होती है, इसे उच्चाई ट्रांसफार्मर कहते हैं। यानी कुल मिलाकर के अभी पीछे आपको हम बताए थे कि प्राथमिक कुंडली में जब फेरों की संख्या कम होगी और द्वितीय कुंडली में अधिक होगी तो वहाँ उच्च वोल्टता प्राप्त होती है, तो वही यहाँ पे है, द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या से अधिक, तो निर्गत वोल्टता निवेशी वोल्टता से अधिक होती है, तो उसे हम उच्चाई ट्रांसफार्मर कहते हैं। यह द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या से कम हो तो निर्गत वोल्टता या निवेशी वोल्टता से कम होगी, इसे हम अपचायी ट्रांसफार्मर कहते हैं। तो दो प्रकार के ट्रांसफार्मर, उच्चाई और अपचायी, जिसमें द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या अधिक होगी वहाँ पे उच्च वोल्टता प्राप्त होती है आउटपुट के रूप में, तो उसे उच्चाई ट्रांसफार्मर कहते हैं। जिसमें द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या कम होती है वहाँ कम वोल्टता प्राप्त होती है, आउटपुट के रूप में निर्गत वोल्टता जो प्राप्त होती है वो कम होती है, तो यहाँ अपचायी ट्रांसफार्मर होता है। इसके बाद है कि आदर्श ट्रांसफार्मर की दक्षता हंड्रेड परसेंट होती है, सौ प्रतिशत होती है आदर्श ट्रांसफार्मर की दक्षता, परंतु वास्तव में ऐसा नहीं होता है। कुछ कारणों से ऊर्जा की हानि होती है, अतः वास्तविक ट्रांसफार्मर की दक्षता लगभग पंचानवे प्रतिशत रह जाती है, पाँच प्रतिशत वह ऊर्जा की हानि में चली जाती है। इसके बाद है ट्रांसफार्मर में ऊर्जा हानि के कारण एवं उन्हें कम करने के उपाय। तो ट्रांसफार्मर में ऊर्जा हानि का पहला कारण है कि चुंबकीय फ्लक्स में क्षरण। प्राथमिक कुंडली से निकलने वाला चुंबकीय फ्लक्स पूर्ण रूप से द्वितीय कुंडली को प्राप्त नहीं होता, कुछ उसका क्षरण हो जाता है। इसी हानि को कम करने के लिए प्राथमिक कुंडली के ऊपर ही द्वितीय कुंडली लपेट दी जाती है।
तो ये कम करने का उपाय है और ऊपर क्या है, उसकी हानि है। इसके बाद पॉइंट सेकंड, कुंडली का प्रतिरोध। ट्रांसफार्मर की कुंडली तांबे के तारों की बनी होती है। इन तारों से प्रतिरोध के कारण आई स्क्वायर आर, पी बराबर आई स्क्वायर आर मान की विद्युत ऊर्जा हानि के रूप में खर्च हो जाती है। इसे कम करने के लिए कुंडली तांबे के मोटे तारों की बनाई जाती है। तो प्रतिरोध को कम करने के लिए मोटे तारों की कुंडली बनाई जाती है। इसके बाद है तीसरा पॉइंट, भंवर धाराओं के कारण चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन के कारण क्रोड की धातु में भंवर धाराएँ उत्पन्न हो जाती हैं। इन भंवर धाराओं के कारण क्रोड की धातु गर्म हो जाती है, अतः विद्युत ऊर्जा का कुछ भाग ऊर्जा के रूप में व्यय होता है। इस हानि को कम करने के लिए क्रोड को पटलित कर दिया जाता है, यानी उसको परतों में बना दिया जाता है क्रोड को। इसके बाद है शैथिल्य हानि। प्रत्यावर्ती धारा के एक पूर्ण चक्कर में चुंबकन का एक चक्र भी पूर्ण हो जाता है तथा चुंबकन के एक पूर्ण चक्र में शैथिल्य पास के क्षेत्रफल के बराबर ऊर्जा की हानि होती है। इस हानि को कम करने के लिए नर्म लोहे की क्रोड बनाई जाती है। इसके बाद है प्रत्यावर्ती धारा की औसत शक्ति, और ये औसत शक्ति या आगे का भाग जो है उसको हम आपको अगले वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। इस प्रकार की प्रत्येक दिन की वीडियोस को पाने के लिए हमारे चैनल पर बने रहें। Thank you.